मेरा नम है अभीजीत और आज हम लोग रिवीव करेंगे मासेल ब्लेस का प्री वार्क आउट रीप्ट के बारे में फास्ट आफ वाल इसको रिवीव करने से पहले मैंने ये सप्लिमेंट्स को सेवें डेज यूज किया उसके बाद आप लोग से मैं शेयर कर रहा हूँ तो आज मैं ये सप्लिमेंट्स का प्रोज और कॉन्स के बारे में बात करूंगा कि क्या क्या मुझे फिल हुआ क्या अच्छा लगा क्या बुरा लगा हरे कुछ मैं डिसकस करूंगा वीडियो को एन तक देखिए क्योंकि ये इंफॉर्मेशन के बिना अगर आब ये सप्लि तो हम लोगों को एडिशनली कुछ सप्लिमेंट्स हम लोगा करते हैं जैसे की एल कार्णी टाइं हो गया एल ट्रैट्रैट हो गया या फिर चीले हो गया गर्सिनिया कॉंबोडिया हो गया ये बहुत साल सप्लिमेंट्स हैं जो हम लोग एडिशनली यूज करते हैं बट ये यह सापनिमेंट्स में यह सारा चीज एक साथ ब्लेंड करके इसमें दिया हुआ है जो आपका कॉस्ट एफेक्टिव भी है और आपका रेजल्ट एफेक्टिव भी है मतलब आपको रेजल्ट भी देगा अगर इंग्रीडियेंस का मैं बात करूँ तो मसल ब्लेज प्री वार् करने के टाइम में आप लोग को पता है कि माइन मसल कनेक्शन का बड़ा हाथ है जिसके लिए हम लोग कैफीन यूज करते हैं तो कैफीन और यहां पर टॉरिन इसमें यूज किया गया जो आपको फोकास और इंटेंसिटी जो लाते हम लोग एक्सेस के टाइम में कि मुझे कि ऊफ़र से लगाना है माइन मसल कनेक्शन होका शिचकर सथ प्रॉप यह और इन इंटील के लिए यूज कि यूज की आपकीन और टॉरिन के लिए आपका इक घंटा करते हो वाकान नेचरली आपका डेर घंटा आण्या आम से निखल जाएगा तो जैसे कि supplements में लिखा है यहाँ पर कि यह रीप्ट है रीप्ट मतलब आपका cuttings के लिए यह बहुत यूज होता है मतलब fat loss के लिए हम लोग बहुत यूज करते हैं तो जिसके लिए यह लोग यूज किया गार्सेनिया एक्स्ट्रेक्ट एन एल कार्णिटाइन एन एल ट्रेट यह तीनों चीज को यह ब्लेंड करके इसके अंदर डाला हुआ है यह तीनों चीज बहुत एफेक्टिव है और एक नैचरल इंग्रेडियन्स है जो आपका body का जो fat percentage है उसको drop करने में बहुत हेल्प करत हो फिल ना कड़ा है तब यह supplement आपके लिए बेस्ट है तो अगर इंग्रेडियन्स का मैं बात करूं कि क्या-क्या कितना मात्रा में दिया हुआ है तो एक बार मैं अप लोग को ब्रीफ की बोल देता हूं कि एल अरजिनाइन है दो ग्राम एल सिट्राइन है दो ग्राम टॉर है एकड़ आइडियाल है आपके बोडी का जो फैट लॉस गोल को एशिव करने के लिए बट एक चीज़ ध्यान रखना पड़ेगा साप्लीमेंस को यूज करने से पहले आपको एक्सरसाइज अगर आप जब कर रहे हो उसका हाफ एन आवार पहले आप यह सप्लीमेंस को इ नहीं है क्योंकि इसमें बीटा एललाइन नहीं है नियासिम भी इसमें एड़ेट नहीं है क्योंकि अल्रेटे अलर्जी नहीं है तो इसके लिए यह सब्निमेंस को मुझे बहुत अच्छा लगा और एक चीज की कैफिन का मात्रा 200 mg है जिसके लिए आपको आपकर इसको यू तो बहुत हाई होता है इसके लिए राख को नीद नहीं आता है इसमें ऐसा कोई प्रॉब्लेम कुछ नहीं आ रहे है तो अगर आप एक बीगिनार हो या फिर इंटर्मीडियर हो जो भी हो प्रोफिशन में बहुत दिन कर रहे हो तो आप लोग यह सप्लिमेंस को ले सकते हो बेस्ट पार यह है कि यह सप्लिमेंस जो है आपका अराम से 1700 के अंदर आ जाएगा जैसे कि मैं ओफर में मैं लिया तो यह 1550 रुपीज में मुझे मिला मतलब 1550 रुपाय में मुझे यह एमाजन से मिल गया मैं लिंक दे रहा हूँ आप लोग को लिंक से आप लोग यह सप् आप लोग को थोड़े इंप्रूब कर सकते थे जैसे कि जब मैं ले रहा हूँ इसको तो उतना खास लेवनेट का जो फ्लेवर है मतलब वो जो सोडा वाला फिलिंग है वो नहीं आ रहा है इससे तो वो अगर वो लोग यह लोग डेवलोब करते तो बहुत अच्छे होते ब इस एक बड़ मैं अंदर से मैं दिखाता हूँ सप्लिमेंट्स को यह आपका कॉंटेनर और यह आपका ऐसे सील रहेगा जहाँ पेंबी-बी करके लिख खड़ाएगा यह मैंने पुरा इसलिए नहीं मतलब यह सील को उठा दिया कि ताकि यह जो है इसके अंदर ना जाए औ को सप्लिमेंट्स सा Girman कर दी यह सबीन साइज है नाओ घ्म का जैसे की यह सिपन को आते तो झचाफ pénिमेंट्स मैं बोलुघ ऑगर आपका कोस्ट थुदा कम थो अद्ट भागें मुझे सकते हो और यह चीज मैं है का बेस्ट पार्ट ू मुझे लग कि after 7 days यह मेरा जो fat जो है body का वो drop कर रहा है वो मुझे पता भी चल रहा है और जीम में जब मैं excessive exercise कर रहा हूँ तब मुझे पता चल रहा है कि body heat हो रहा है अंदर से और वो fat जो है वो reduce हो रहा है धिले धिले मुझे वो feel हो रहा है अगर आप लोग देखना चाहते हो तो इसका मैं एक review दोंगा after one month मत पुरा use करने के बाद क्योंकि यह 27 servings है इसमें 27 servings है एक container में तो आराम से मेरा एक महीने निकल जाएगा तो एक महीने बाद में मेरा जो body का जो condition है वो मैं दिखाऊंगा आप लोग को पता चलेगा कि इसको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए तो मैं 100% एगड़ी करता हो कि आप इस supplement को लीजिए अगर आपके पास budget टाइट है तो आराम से आप यह supplements लेके आपका goal जो है lean muscle gain करने का वो आराम से आप कर सकते हो कोई problem नहीं आए तो याद रख सब्सक्राइब करके जाए क्योंकि नेक्स जो वीडियो आएगा मासेल लेस काई pre-workout 200 के बारे में आएगा जो एक beginner pre-workout है उसके बार में बात करूंगा तो उसको देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए चैनल को आगे भी लेकर जाएए थैंक्यू सो माइगा